GAMLE में फिश का TREATMENT, फिश का जो TREATMENT होता है ना, तो बहुत बार हम लोग उसको घर में जो गमला वगैरह रहता है, वास वगैरह, बाल्टी वगैरह, उसमें हम लोग उसका TREATMENT करते हैं। तो ये कितना सही है और कितना गलत, आज इसके ऊपर एक वीडियो बनाते हैं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि मुझे पता है सब दोस्तों के पास HOSPITAL TANK या हॉस्पिटल एक्वेरियम नहीं होता है, उनके पास उनका घर का गमला ही उनके लिए HOSPITAL TANK है। So is this right और रॉन्ग, ये वीडियो में पूरा खुलासा होगा। वीडियो एंड तक देखिए दोस्तों। और जो नए मेरे दोस्त हैं, जो आज पहला बार ashok Aqua को देख रहे हैं या कुछ दिनों से हमको फॉलो कर रहे हैं, उनको बोलूंगा कि ऐसा ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों के लिए हम लोग लाते रहते हैं। तो do subscribe if you like our video, our content. तो चलिए वीडियो को आगे लेके जाते हैं। दोस्तों सीधा आएंगे मेन पॉइंट पे
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
कि GAMLE में फिश का TREATMENT सही तरीके से होता है या ये प्रोसेस आपके फिश को और बीमार कर सकता है या मार भी सकता है। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैं बात करूंगा कि why we need hospital tank. ये जो हम लोग बहुत सारा वीडियो में बोलते हैं ना कि HOSPITAL TANK ले लो, एक HOSPITAL TANK रख लो, एक HOSPITAL TANK बना लो क्योंकि इमरजेंसी में काम आएगा, तो ये क्यों बोलते हैं, इसके ऊपर मैं तीन पॉइंट अभी शॉर्ट में आप लोगों को बता देता हूं, फिर जाऊंगा गमला वाला वो पॉइंट पे। तो सबसे पहले है कि जब कोई फिश बीमार होता है तो वो एक्वेरियम में या फिर वो जगह पे हम लोगों को मेडिसिन देना पड़ता है, ठीक है। तो अब एक एक्वेरियम में ज्यादातर हमारे दोस्तों के पास जो अभी ये वीडियो देख रहे हैं, हाँ आप ही लोगों से बात कर रहा हूं, एक एक्वेरियम में एक फिश नहीं है, कम से कम पांच, सात, दस, पंद्रह ऐसा फिश रहता है। अब समझ लीजिए उसमें से एक या दो फिश बीमार है, अगर आप दवाई दिए तो आप वो दो फिश को दवाई नहीं दिए, सेम टैंक में जब आप मेडिसिन देते हैं बाकी जो आठ दस फिश है उसको भी वो मेडिसिन के साथ एडजस्ट करना पड़ रहा है। अब आप सोचिए आप बीमार नहीं है लेकिन आपको कोई मेडिसिन खिला रहा है, आपका बुखार नहीं है आपको मेडिसिन खिला रहा है, आपका पेट में दर्द नहीं है लेकिन आपको बोल रहा है खाओ मेडिसिन, तो आपको क्या अच्छा लगेगा?
नहीं।
या फिर आपके हेल्थ के लिए क्या वो अच्छा होगा? बिल्कुल नहीं। तो सेम दोस्तों, अगर हम लोग बीमार फिश को अलग नहीं करेंगे, वही टैंक में जहां पे वो अलग-अलग फिश के साथ रहता है वहां पे जब हम लोग मेडिसिन देंगे तो जो फिश एकदम ठीक है, कोई बीमारी नहीं है, उन लोगों को भी सफर करना पड़ सकता है। Point number two, point number two है कि बीमार फिश को फूड नहीं दिया जाता है, बीमार फिश को खाना स्टॉप रहता है, फीडिंग ऑफ स्टॉप रहता है। अब देखिए, अगर आप कोई HOSPITAL TANK या सिमिलर कोई टैंक नहीं लेंगे तो वो बीमार फिश का खाना बंद, क्योंकि उसका TREATMENT में है, तो उसके वजह से उसी टैंक में अगर और पाँच छः फिश है तो उन लोगों का भी खाना बंद, क्योंकि अगर खाना देंगे, हो सके वो बीमार फिश बीमार है लेकिन उसका भूख है, इसके वजह से वो खाने पे अटैक करे या खाना खाना शुरू कर दे, तो उससे केस बिगड़ सकता है। अब आप लोग क्या करेंगे, तो सबका खाना बंद, मतलब जो फिश ओके है, जो फिट फाइन है, उसका भी आप जोर जबरदस्ती से खाना बंद करवा देंगे। सो यहाँ भी इसके लिए आपको HOSPITAL TANK का जरूरत है। एंड पॉइंट नंबर थ्री, बहुत बार जब हमारे टैंक थोड़ा कंजेस्टेड हो जाते हैं या फिर हम लोग डेकोरेट करते हैं तो हम लोग कुछ अच्छा सा फिल्टर, कुछ अच्छा सा मीडिया ऐड करते हैं। But during this physical illness अगर कोई फिश फिट नहीं है तो वहाँ पे हम लोग बोलते हैं मेडिसिन देने से पहले आप सारा कार्बन फिल्टर वगैरह निकाल दीजिए, सिर्फ एक एरिएशन, वो एयर स्टोन से एरिएशन चलेगा, मैं स्क्रीन पे भी दिखा देता हूँ, और कुछ नहीं रहेगा, बाकी सब निकाल दीजिए। पेड़ पौधा होगा तो भी वो निकाल दीजिए, प्लेन रखिए, खाली रखिए तो मेडिसिन जल्दी काम करेगा। अब आप सोच लीजिए, आप ऐसा किसी टैंक में फिश का TREATMENT कर रहे हैं जहाँ पे पुराना फिश भी है, वो बीमार फिश भी है, सब बहुत सारा फिश है, तो वहाँ से आप क्या कर रहे हैं, फिल्टर वगैरह निकाल दे रहे हैं, तो उससे क्या होगा, उससे होगा पानी गंदा हो सकता है, क्योंकि पुप्स तो वो लोग करेगा ही, पॉटी तो करेगा ही, पानी क्लाउडी होगा, गंदा होगा, बहुत कुछ हो सकता है, फिश सारा डैमेज हो सकता है। तो इसके लिए ये तीन पॉइंट मैंने बताया कि आपको HOSPITAL TANK क्यों लेना है। अब हम लोग जाएंगे सीधा उस पॉइंट पे, कौन सा, GAMLE में फिश का TREATMENT कितना ठीक है और कितना गलत। अब हम लोग बात करते हैं कि GAMLE में फिश का TREATMENT सही है या गलत। सबसे पहले देखिए, बहुत सारा बीमारी होता है आपके फिश को। अब जब हम लोग GAMLE में फिश रखते हैं, व्यूज कुछ इस तरीके का होता है, मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूं देखिए। तो जब GAMLE में रख-, रहता है फिश ड्यूरिंग TREATMENT तो कुछ ऐसा दिखता है। अब प्रॉब्लम हुआ, अगर आपके फिश को क्लाउडी आई है, ठीक है, उसका आंख में प्रॉब्लम है, ड्रॉप आई है, उसका जो आंख है वो थोड़ा नीचे का तरफ थोड़ा झूल गया है, डाउन हो गया है, या फिर उसको बल्जिन एनस या सिमिलर कोई प्रॉब्लम है, मतलब जो सेक्स ऑर्गन होता है फिश का वहां पे कोई इन्फेक्शंस वगैरह हो गया है, कोई पैरासाइट अटैक हुआ है, तो आप जब कोई GAMLE में रख के उसको TREATMENT करेंगे तो आप सिर्फ उसका ऊपर से देख पाएंगे, उसका आंख साइड से या नीचे का पेट का जो पोर्शन है वो उतना अच्छे से आपको नहीं दिखेगा, आपको बार-बार उसको पकड़ के हाथ में लेना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। तो इससे भी आपका फिश स्ट्रेस में आ सकता है और बीमार हो सकता है। तो इसके लिए हम लोग बोलते हैं कि अगर आप एक पुराना एक्वेरियम डेढ़ दो फीट का कहीं से भी ले लेते हैं तो it is good for your fish, आपको साइड से दिख जाएगा, क्योंकि एक्वेरियम फोर साइड ओपन होता है, राइट, कांच लगा हुआ होता है, तो आप किसी भी एंगल से किसी भी साइड से देख सकते हैं। लेकिन GAMLE में आप साइड से कैसे देखिएगा, आपको ऊपर से ही देखना पड़ेगा और ऊपर से उसका बैक दिखेगा, हेड का ऊपर ये पोर्शन दिखेगा, लेकिन उसका आंख साइड में रहता है ज़्यादातर, तो वो नहीं दिखेगा, नीचे का पोर्शन ये नहीं दिखेगा। तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम है।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।
अब आते हैं एक इंटरेस्टिंग पॉइंट पे। GAMLE में तो TREATMENT हो रहा है, बहुत सारे दोस्त करते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं करते हैं, लेकिन कुछ-कुछ दोस्तों ने हम लोगों से एक सवाल पूछा है। क्या सवाल वो मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले दोस्तों वीडियो इंटरेस्टिंग होते जा रहा है और हम लोग ऐसा इंटरेस्टिंग वीडियो में खो जाते हैं और सब्सक्राइब या फॉलो करना भूल जाते हैं, तो वो ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि अब जो पॉइंट आ रहा है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। एक दोस्त किसी ने सवाल किया था कि ये जो प्लास्टिक का गमला है उसमें हम लोग जब TREATMENT करेंगे तो चलिए एरिएशन दे रहे हैं, दवाई दे रहे हैं, लेकिन बहुत बार होता है कि वो पानी को थोड़ा गर्म रखना पड़ता है। ड्यूरिंग रेनी सीजन और विंटर सीजन में पानी ठंडा हो जाता है, तो पानी को तो 28 से 30 32 ये टेम्परेचर के अंदर रखना पड़ता है। तो GAMLE में क्या हम लोग हीटर लगाए लगा सकते हैं, बहुत कोई लगाता है वो जो प्लास्टिक वाला गमला। अब हम लोग उसमें एक अगर हीटर लगा दिए तो बहुत बार हम लोग सुनते हैं कि अगर गर्म हो गया और प्लास्टिक है तो और मेडिसिन भी है, हम लोग TREATMENT कर रहे हैं, तो वहां पे क्या कोई रिएक्शन हो सकता है? बहुत बार हम लोग बोलते हैं ना कि कोई केमिकल रिएक्शन होता है प्लास्टिक में, प्लास्टिक को अगर गर्म किया जाए तो ऐसा कुछ होता है ना, तो वहां पे मेडिसिन भी रहेगा, तो उससे क्या फिश डैमेज हो सकता है? तो ये कंफ्यूजन मैं दूर कर देता हूं दोस्तों। जो ये रिएक्शन होता है, प्लास्टिक को गर्म होना पड़ता है, और ये सिर्फ 28, 26, 30 डिग्री नहीं, उसको कम से कम 45 से 50 डिग्री इतना ये टेम्परेचर में गर्म होना पड़ेगा, तब जाके प्लास्टिक का वो जो आप बोल रहे हैं या सोच रहे हैं केमिकल रिएक्शन कुछ होगा कि नहीं, तब जाके होगा। और जनरली हम लोगों के लिए कभी भी 28, 26 या 30 से जनरली हम लोग ज़्यादा टेम्परेचर फिश के लिए अलाउ नहीं करते हैं, उसको उसके अंदर ही रखते हैं, और कुछ कुछ फिश के लिए और भी कम। तो ये जो केमिकल रिएक्शन हो सकता है कि नहीं प्लास्टिक गर्म होने से या पानी गर्म होने से, तो वो टेंशन निकाल दीजिए, आपका फिश GAMLE में इस प्रोसेस में विथ थर्मोस्टेट और हीटर TREATMENT हो जाएगा। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग GAMLE में फिश को डाल रहे हैं क्यों? कि वो अच्छा हो जाए, वो रिकवर कर जाए, बीमारी ठीक हो जाए। लेकिन कभी कभार आप लोग सुबह में आके देखते हैं कि वो फिश GAMLE में नहीं है, अरे कहाँ गया? देखते हैं GAMLE के नीचे पीछे कहीं पे भी वो गिरा पड़ा है और एक्सपायर कर गया है। ऐसा क्यों? क्योंकि बहुत बार ऐसा कुछ फिश हम लोग TREATMENT करते हैं जो जंप कर सकता है, राइट। तो क्या होता है, पहले शायद ये एक्सपीरियंस नहीं था और कुछ कुछ दोस्तों को शायद ये एक्सपीरियंस अभी भी नहीं, उन्होंने कभी ऐसा TREATMENT नहीं किया है। तो जो मेरे दोस्त हैं ये वीडियो देखने के बाद HOSPITAL TANK ले लेंगे, उन लोगों को दिल से थैंक यू। लेकिन जो अभी नहीं ले पा रहे हैं और ऐसा प्लास्टिक के GAMLE में या बाल्टी सिमिलर किसी में अगर फिश का TREATMENT करेंगे तो एक चीज़ याद रखिए, मॉन्स्टर फिश अगर आपके पास है, चाहे वो गोरामी है, ऑस्कर हो या फिर एरोवाना, ये जंप करेगा। तो पानी का लेवल तो कम रखिएगा ही, हमारे हेल्प टीम के साथ बात कर लीजिएगा। हेल्प नंबर मैं दे देता हूँ यहाँ पे, सुबह 11 बजे से शाम के 4 बजे तक, वीक में 5 से 6 दिन ये नंबर इस टाइम पे खुला रहता है। WhatsApp कीजिए, अगर WhatsApp में रिप्लाई डिले हो रहा है तो कॉल कीजिए। तो बाल्टी या गमला जिसमें भी रखिए, थोड़ा सा नीचे रखिए पानी का लेवल और उसको ऊपर से ढक दीजिए। आप कोई थर्मोकॉल या किसी शीट से भी ढक सकते हैं, या तो सबसे बेस्ट होगा अगर आपके पास कुछ नेट हुआ तो नेट से आप लोग उसको ढक सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आप फिश को देख भी पाएंगे, एट द सेम टाइम ये डर नहीं रहेगा कि उसके अंदर कुछ गिरे या फिर वो बाहर आ जाए जंप करके।
अब जो पॉइंट बताने जा रहा हूं इसको अच्छे से ध्यान से सुन लीजिए, नहीं तो बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है।
अच्छा।
यस, बहुत बड़ा। हम लोग क्या करते हैं, इंटेलिजेंट है, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाता है कभी कभार, और वहीं पे गलती करते हैं। अब मैं अभी बात कर रहा था प्लास्टिक का गमला लेके, तो जिनके पास समझ लीजिए प्लास्टिक का गमला नहीं है और जिन्होंने मेरा ये वीडियो पूरा नहीं देखा है, ये अगले पॉइंट तक ही देख के उन्होंने स्किप कर दिया, ठीक है। अब उनको लगेगा अरे अशोक सर या अशोक दा तो बोल रहे थे कि गमले में हो सकता है, तो चलो प्लास्टिक का गमला नहीं है तो स्टील का गमले से ही कर देते हैं।
कौन है ये लोग?
तो यहां पे अलर्ट हो जाइए। बहुत बार होता है कि स्टील का गमले में अपने फिश छोड़ा, पानी दिया, मेडिसिन दिया, एवरीथिंग, और एक थर्मोस्टेट भी वहां पे लग दिया। अब क्या होता है, इलेक्ट्रिक और मेटल कभी कभार डेंजरस हो जाता है, जिससे इलेक्ट्रिकल एक्सीडेंट हो सकता है, आपको करंट लग सकता है और भी बहुत कुछ हो सकता है। तो कभी भी अगर आपके पास HOSPITAL TANK नहीं है, मैं दोस्तों हमेशा रिक्वेस्ट करूंगा एक डेढ़ फीट का टैंक ले लीजिए, दो फीट का टैंक ले लीजिए। जब फिश रहेगा उसमें TREATMENT होगा तब उसमें पानी डाल के कहीं रखिए, जब नहीं होगा तब उसको साफ करके आपका अगर स्पेस कम है तो कहीं पे रख दीजिए, लेकिन अगर वो नहीं है तभी आप लोग प्लास्टिक का गमला यूज कीजिए, लेकिन उसमें भी प्रॉब्लम है, और स्टील या दूसरा कोई मेटल का गमले में थर्मोस्टेट लगा के इलेक्ट्रिक देके कोई TREATMENT मत कीजिए, ठीक है। तो ये चीज एकदम दिमाग में रख दीजिए, भूल से भी ना हो।
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी।
अब आप लोगों को दूंगा दो बोनस आइडिया, ओके, या फिर दो बोनस पॉइंट। लेकिन उससे पहले दोस्तों, वीडियो अभी तक आप लोगों को कैसा लगा कमेंट्स में जाइए, जरूर आपका इंपॉर्टेंस कमेंट्स लिखिए, क्योंकि आपका कमेंट्स मैं पढ़ता हूं और मैं इंटरेस्टिंग कमेंट्स को जरूर रिप्लाई करता हूं। और एक दोस्तों, आप लोग अगर इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक में ये वीडियो देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कीजिएगा। यूट्यूब में जो मेरे दोस्त है, आप लोगों का बहुत प्यार दिख रहा है, तो लाइक जरूर कीजिए। तो बोनस में पहला है, आप जो ये HOSPITAL TANK या हॉस्पिटल गमला जो भी जहां भी फिश का TREATMENT कर रहे हैं, आप उसको हमेशा थोड़ा सा डार्क स्पेस में रखिए। डार्क प्लेस में इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जितना अंधेरा रहेगा वो थोड़ा निश्चिंत रहेगा। वहां पे अगर ज़्यादा आदमी आना जाना करेगा, लाइट गिरेगा तो उसको थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। हम लोग जब बीमार होते हैं हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा शांत हो जाते हैं, थोड़ा सा रूम में चले जाते हैं, थोड़ा सा सोने को मन करता है। लेकिन वहीं अगर कैवस में डाल दिया जाए तो हम लोग थोड़ा प्रॉब्लम में आएंगे, राइट। सो थोड़ा मेंटल पीस दीजिए। नंबर टू, आप लोग ये जो HOSPITAL TANK में या गमले में जहां भी फिश का TREATMENT कर रहे हैं, आप लोग कोशिश कीजिए वो जो वाटर आप लोग दे रहे हैं TREATMENT जहां करेंगे फिश का, वो वाटर 70% मिनिमम आप लोग उसी एग्जिस्टिंग टैंक से ले जिस टैंक में वो बीमार फिश था। बाकी 30% दूसरा कहीं से भी जहां से आप पानी नया ऐड कर सकते हैं वहां से 30% नया पानी लीजिए, बाकी 70% पुराना वही एक्वेरियम का पानी, क्योंकि उसमें बैक्टीरिया लेवल ठीक ठाक है, टेम्परेचर भी ठीक ठाक रहेगा, तो वो जो जाएगा जब वो वाटर में तो उसको एबनॉर्मल कुछ लगेगा नहीं।
एक इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों फिर बता देता हूं, कोई भी TREATMENT लेके कंफ्यूजन है तो आप लोग इस नंबर पे कम्युनिकेट कीजिए। ये Ashok Aqua का हेल्पलाइन है और ये टोटली फ्री है। ऐसा नहीं कि सिर्फ हम लोग हमारे कस्टमर को ही रिप्लाई करेंगे, ऑल ओवर इंडिया से जितने भी दोस्त हैं प्रॉब्लम में हैं मैसेज करते हैं और हम लोग रिप्लाई भी करते हैं। अब मैन पावर कम है तो थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों, फ्री सर्विस है इसके लिए बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स है, लेकिन हम लोग धीरे धीरे कोशिश करते हैं सारा रिस्पॉन्स को रिस्पॉन्स करने का। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, बहुत सारे दोस्त हैं जो हमसे फिश लेना चाहते हैं, आ, हमारे टीम से बात करना चाहते हैं, कंफ्यूजन है वो दूर करना चाहते हैं, तो जो भी जहां से भी ये वीडियो देख रहे हैं, ऑल ओवर इंडिया में 90% जगह पे डिलीवरी पॉसिबल है, via flight, via bus, via train. अब जैसे पॉसिबल होगा जो व्हीकल से हम लोग वैसे से पहुंचा देते हैं। और जो मेरे दोस्त Kolkata से देख रहे हैं, আমার Kolkata র বন্ধুরা যারা এই ভিডিওটা দেখছেন আপনারাও কিন্তু ऑर्डर করতে পারেন। Kolkata के लिए होम डिलीवरी सर्विस हम लोगों का चालू है। ये दो नंबर ऑर्डर के लिए है, बुकिंग के लिए है, सुबह 11 बजे से शाम के 7 बजे तक, ओके। और हेल्पलाइन नंबर है जिसमें बीमार फिश का TREATMENT होगा वो है सुबह 11 से शाम के 5 बजे तक, ओके। तो आप लोग पर्सनल विजिट भी कर सकते हैं Ashok Aqua near to Sealdah station और ईएम बाईपास दोनों के बीच में ही है। Ashok Aqua kolkata Tangra में है। आप लोग आके हमारे वर्कशॉप में विजिट कर सकते हैं। बहुत सारा वैरायटी यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा। सिर्फ आने से पहले एक बार कॉल कर लीजिए और टाइमिंग हमारे टीम से पूछ लीजिए। Thank you very much. नया वीडियो लाऊंगा आप लोगों के लिए फिर, तो आप लोग कौन सा वीडियो कौन सा टॉपिक के ऊपर क्या देखना चाहते हैं कमेंट्स में लिखते रहिए, मैं आप लोगों के लिए ऐसा ही वीडियो बनाता रहूंगा। সবাই খুব ভালো থাকবেন, নমস্কার।